नमस्कार दोस्तों, आप सभी का जो है GyanTilak IAS academy में स्वागत है। जो है आज आप लोग का जो है इंटरेस्टिंग टॉपिक जो है आज हम बताएंगे बहुमत। इसके पहले जो है हमने बता दिया था कि जो है सरकार में जो है सरकार के द्वारा जो है कितने विधेयक को पारित किया जाता है, जिसमें हमने बताया था कि जो है साधारण विधेयक होता है, धन विधेयक होता है, वित्त विधेयक होता है, संशोधन विधेयक होता है। इन सभी के बारे में जो है कल चर्चा हो गया था। तो दोस्तों आज हम जो है पढ़ेंगे कि जो विधेयक होता है इसमें किस कितने प्रकार से बहुमत किया जाता है। मान लेते हैं संशोधन विधेयक है तो उसमें जो है किस माध्यम से विधेयक को पारित किया जाए जाएगा कि संविधान में उसे संशोधन माना जाएगा। ठीक, तो इससे संबंधित जो है जितने भी महत्वपूर्ण पहलू हैं इसको देखेंगे। और इसके बाद जो है हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा वित्तीय नियंत्रण, और वित्तीय नियंत्रण के बाद जो है सरकार की हम निधियों के बारे में पढ़ेंगे। सरकार की निधियों में जो है संचित निधि होता है, लोक लेखा निधि होता है, आकस्मिक निधि, और इसके अंतर्गत किए गए प्रावधानों के बारे में जो है हम लोग पढ़ेंगे आज। तो हम पहले देख लेते हैं इसमें बहुमत। बहुमत इसमें जो है बहुमत के प्रकार, इसमें जो है तीन प्रकार के बहुमत होते हैं, या आप जो है इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि विधेयक को पारित करने के संदर्भ में जो है किया जाने वाला जो है किया जाने वाला संशोधन। अब संशोधन जो है वो साधारण बहुमत से किया जाएगा, विशेष बहुमत से किया जाएगा कि अति विशेष बहुमत से। तो कोई भी जो है तो इसमें हम देखते हैं पहला साधारण बहुमत, साधारण बहुमत, और फिर दूसरा होता है इसमें विशेष बहुमत, विशेष बहुमत, और आप लोग का जो है तीसरा पॉइंट होता है अति विशेष बहुमत, अति विशेष बहुमत। अब दोस्तों बहुमत तो जो है इतने प्रकार का होता है, इन-, इन्हीं माध्यम से जो है विधेयक को जो है पारित किया जाता है। तो अब हम इसमें देखते हैं साधारण बहुमत। साधारण बहुमत क्या होता है? साधारण बहुमत का तात्पर्य जो है संविधान में जो है, जैसे इसमें जो है आधे से अधिक साधारण बहुमत, जैसे मान लेते हैं सौ हैं, सौ विधेयक हैं, और सौ विधेयक में से अगर इक्यावन विधेयक जो है एक पक्ष होकर विधेयक को के प्रस्ताव को पारित कर देते हैं तो उसे जो है प्रस-, उसे जो है साधारण, साधारण बहुमत माना जाएगा। तो इसमें जो है पचास प्लस वन।
पचास प्लस वन, तो मतलब जो है आधे से एक अधिक जो है उसी को ही साधारण बहुमत कहा जाता है। और इसके अंतर्गत जो है इसके माध्यम से कौन-कौन सा जो है विधेयक पारित किया जाता है, जैसे संविधान के अनुच्छेद तीन के अंतर्गत जो है राज्य के गठन के संदर्भ में जो है स्थापना की बात किया गया है। और जबकि अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अंतर्गत जो है राज्य विधान परिषद का जो उत्साधन किया जाता है, जो सृजन किया जाता है, उसके संदर्भ में जो है वो साधारण साधारण बहुमत से ही प्रस्ताव पारित करके जो है विधेयक को जो है किया जाता है। और फिर इसके बाद जो है एस सी एस टी से संबंधित जो प्रावधान किए जाते हैं, ठीक, तो उससे संबंधित जो प्रावधान किए जाएंगे वो सभी प्रक्रियाएं जो होंगी वो सब साधारण बहुमत से जो है किए जाएंगे। तो इसमें देखते हैं, जैसे ये उदाहरण है, उदाहरण इसमें जो है अनुच्छेद एक राज्य का गठन, राज्य का गठन हो गया, और अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर विधान परिषद का गठन, विधान परिषद, और जो है एस सी ऑब्लिक एस टी से संबंधित प्रावधान, से संबंधित प्रावधान जो है ये साधारण बहुमत के अंतर्गत जो है संविधान में किए जाते हैं। तो ये तो ये सारा क्वेश्चन जो है आप लोग का पूछा गया है, ये सारा क्वेश्चन। फिर इसके बाद देखते हैं विशेष बहुमत क्या होता है। विशेष बहुमत, विशेष बहुमत का तात्पर्य जो है यहाँ पे ये है कि जैसे मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर जो है लोकसभा है या संसद है, तो संसद में जो है उसमें क्या है कि वहां पर जो है उपस्थित बहुमत, जैसे क्या है सदन में बहुमत, सदन में बहुमत, सदन में बहुमत। अब सदन में बहुमत का तात्पर्य इसमें क्या कहा गया है, इसका तात्पर्य ये है कि जो उपस्थित हैं, जो सदस्य संसद में उपस्थित हैं और जो मतदान करने वाले, उनके दो तिहाई सदस्य एक पक्ष में होकर जो मतदान कर देते हैं, उसी को यहाँ पर विशेष बहुमत की जो है श्रृंखला में रखा गया है। जैसे उपस्थित एवं उपस्थित एवं मतदान करने वाले, मतदान करने वाले दो तिहाई सदस्य, दो तिहाई सदस्य, मतलब सदस्य उपस्थित भी हों और मतदान भी करें दो तिहाई, ठीक, तो उसी को ही जो है यहाँ पर विशेष बहुमत कहा जाता है। अब दोस्तों हम लोग देखेंगे जो है अति विशेष बहुमत क्या होता है। विशेष बहुमत में क्या है कि इसमें जो है इसमें जो है विशेष बहुमत को जोड़ लिया जाएगा, विशेष बहुमत, विशेष बहुमत, और फिर इसके बाद जो है इसमें जो है आधे राज्यों का इसमें अनुसमर्थन प्राप्त होना चाहिए। आधे राज्य जो है समर्थन करें, कोई विधेयक है तो उससे संबंधित आधे राज्यों का समर्थन, अनुसमर्थन। तो ये चीज जो है आपका रहा अति विशेष, अति विशेष बहुमत से संबंधित, ठीक। तो अति विशेष बहुमत संबंधित तो है, लेकिन अगर हम इसके संदर्भ में जो है एग्जाम्पल के अगर तौर पे देखेंगे तो इससे संबंधित जो है कौन से विधेयक का निर्माण किया जाता है, तो इसमें जो है उदाहरण देखते हैं। उदाहरण इसमें जो है पहला हम देख लेते हैं, जैसे राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है, राष्ट्रपति का निर्वाचन जो है अनुच्छेद चौवन और पचपन के अंतर्गत जो है किया जाता है। तो उसमें क्या है, उसमें <coughs> सॉरी उसमें विशेष बहुमत के अंतर्गत ही, मतलब अति विशेष बहुमत के अंतर्गत ही राष्ट्रपति का निर्वाचन जो है किया जाता है। जबकि केंद्र और राज्यों के मध्य जो है अगर विधायी शक्तियों के विस्तार के बारे में देखेंगे, अनुच्छेद 245 के अंतर्गत इसका प्रावधान किया गया है, तो इसमें भी जो है अति विशेष बहुमत के माध्यम से ही इन जो विधायी शक्तियां होती हैं इनमें विस्तार किया जाता है। लेकिन अगर जो है इसमें केंद्र और राज्य के मध्य जो है कार्यपालिकीय शक्ति का विस्तार देखेंगे, वो भी अति विशेष बहुमत के से प्रस्ताव को पारित किया जाता है, तब उसमें विस्तार किया जाता है। इसी से संबंधित हम देखते हैं न्यायपालिका है, न्यायपालिका से अगर रिट से संबंधित जो है कोई रिट या अधिकारिता से संबंधित कोई भी कार्य करना हो तो संसद ही जो है अति विशेष बहुमत से ही करती है। सातवीं अनुसूची हो गया, केंद्र और राज्य के मध्य शक्तियों का जो विभाजन विभाजन किया जाता है वो जो है अति विशेष बहुमत के आधार पर ही किया जाता है। जैसे हम इसमें एग्जाम्पल तौर के लिख देते हैं, जैसे अनुच्छेद चौवन पचपन, ये निर्वाचन है। निर्वाचन किसका निर्वाचन है? राष्ट्रपति का, राष्ट्रपति का निर्वाचन, ये तो पहला हो गया। और दूसरा जो है विधायी शक्तियों में विस्तार, विधायी शक्तियों में विधायी शक्तियों से संबंधित जो विधेयक बनाया जाएगा अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस, दो सौ पैंतालीस के अंतर्गत। और तीसरा पॉइंट आपका क्या है इसमें, जो है कार्यपालिका शक्ति का जो विस्तार होगा केंद्र और राज्य के मध्य में, केंद्रपालिका। और चौथा है न्यायपालिका, न्यायपालिका तो न्यायपालिका। तो दोस्तों आप लोग का जो है हमने बताया कि साधारण बहुमत क्या होता है, विशेष बहुमत क्या होता है, अति विशेष बहुमत क्या होता है, और इससे संबंधित जो है हमने एग्जाम्पल को आप लोग को भी दिया। तो एग्जाम्पल के तौर पर आप लोग इसको समझ सकते हैं कि जो है इसमें जो है अति विशेष बहुमत क्या होता है, विशेष बहुमत क्या होता है, साधारण बहुमत क्या होता है। तो आप लोग का जो है ये तो बहुमत जो है हमने बता दिया। अब इसमें जो है हमारा नया टॉपिक स्टार्ट होता है वित्तीय नियंत्रण। अब इसमें वित्तीय नियंत्रण में हम जो है पढ़ेंगे, जो पहले देखेंगे वित्तीय नियंत्रण होता क्या है, वित्तीय नियंत्रण होता क्या है, वित्तीय नियंत्रण, वित्तीय नियंत्रण, ठीक। तो वित्तीय नियंत्रण हम लोग देखेंगे तो वित्तीय नियंत्रण, वित्त से, वित्त के जो शब्द है वित्तीय नियंत्रण, इसके शब्द में ही अर्थ निहित है। अगर आप लोग देखेंगे तो शब्द में ही अर्थ निहित है। वित्तीय मतलब रुपया, नियंत्रण मतलब रुपए पर कौन नियंत्रण रखता है। तो इसमें हम देखते हैं कि देश का पैसा किसका है, जनता का है। तो जनता इस पैसे पर कैसे नियंत्रण रखेगी? तो जनता जो है अपने जनप्रतिनिधियों के माध्यम से उस पैसे पर नियंत्रण रखती है। और जनप्रतिनिधि का अर्थ क्या होता है? जनप्रतिनिधि का अर्थ होता है कि इसमें जो है संसद के द्वारा, संसद के द्वारा पैसे पर नियंत्रण और उसे जो है विभिन्न, विभिन्न क्या होता है, उसे विभिन्न कोषों में जमा करना, विभिन्न निधियों में उसे जमा करना, ठीक। तो इस, तो इससे संबंधित जो है उसे ही वित्तीय नियंत्रण कहा जाता है। अब वित्तीय नियंत्रण में क्या होता है कि इससे जो है कोई भी, चाहे सरकार हो, चाहे मंत्री हो, चाहे अधिकारी हो, किसी को भी जो है पैसा निकालने के लिए संसद की अनुमति की आवश्यकता होती है। लेकिन कुछ ऐसे भी कोष होते हैं जो संविधान में प्रावधान किए गए हैं जिससे पैसा निकालने के लिए जो है सरकार को या संसद को या अधिकारियों को जो है पैसा निकालने के लिए संसद की अनुमति की आवश्यकता या मतदान की आवश्यकता नहीं होती है। तो इसमें हम देखते हैं वित्तीय नियंत्रण फ्लो चार्ट के माध्यम से। वित्तीय नियंत्रण में जो है देश का पैसा, आप लोग इसको लिख सकते हैं, देश का पैसा। देश का पैसा किसका है? जनता का है। जब देश का पैसा जो है जनता का है तो जनता जो है इस पैसे पर कैसे नियंत्रण रखेगी? तो जनता जो है अपने द्वारा प्रतिनिधि को जो चुनती है, जनप्रतिनिधि।
जनप्रति जनप्रतिनिधियों को चुनती है। और यही जनप्रतिनिधि जो होते हैं यही जो है क्या करते हैं, इस पैसे पर जो है नियंत्रण रखते हैं। अब जनप्रतिनिधि का क्या अर्थ होता है, इसमें जो है पैसे पर नियंत्रण और उसे विभिन्न निधियों में जमा करना, इसका अर्थ देख लेते हैं। अर्थ, एक तो पैसे पर नियंत्रण, पैसे पर नियंत्रण, ठीक, और दूसरा है विभिन्न निधियों में जमा करना, पैसे को विभिन्न निधियों में, विभिन्न निधियों में जमा करना, जमा करना। अब जनप्रतिनिधि जो होता है वो तो पैसे पर नियंत्रण रखता है, साथ ही साथ जो है पैसे को विभिन्न निधियों में जमा करता है। और इसी निधि में से जो, इसी निधि में से जो मंत्री होते हैं, कौन मंत्री हो गए प्लस अधिकारी, प्लस अधिकारी को जो है वेतन, वेतन इत्यादि जो है दिया जाता है इसी निधि से, ठीक। तो इसमें क्या है फिर हम इसमें ये तो आपका एक पॉइंट हो गया, और लेकिन अगर हम इसमें दूसरा पॉइंट तो देखेंगे तो <clears throat> तो भारत सरकार के जो है इसमें सरकार की जो है तीन निधियां होती हैं। कितनी निधियां? तीन निधि होती हैं। हमने जो भी बताया संचित निधि हो गया आपका, और संचित निधि क्या होता है, लोकलेखा निधि क्या होता है, आकस्मिक निधि क्या होता है। अब हम इसमें देखते हैं पहला निधि, सरकार की निधियां। सरकार की निधि निधियां जो है तीन हैं, संचित निधि, लोक लेखा निधि, निधि का अर्थ होता है कोष, और फिर जो है आकस्मिक निधि, आकस्मिक निधि। संचित निधि का प्रावधान जो है दो सौ छाछठ में, अनुच्छेद दो सौ छाछठ के अंतर्गत, और इसका भी जो है अनुच्छेद दो सौ छाछठ के अंतर्गत इसका प्रावधान किया गया है, जबकि जो है आकस्मिक निधि का प्रावधान जो है अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के तहत किया गया है।
अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अंतर्गत जो है प्रावधान किया गया है। तो हम इसमें जो है पहला देखेंगे, पहला देखेंगे संचित निधि होता क्या है। संचित निधि जो होता है ये क्या होता है, ये भारत का राजकोष होता है और इसी राजकोष में जो है भारत सरकार के द्वारा जो प्राप्त होते हैं, जो प्राप्तियां होती हैं, जो उधार होते हैं, ठीक, जो कर होते हैं इत्यादि को इन्हीं कोषों में जो है जमा किया जाता है। अब जब इन कोषों में जमा कर दिया जाएगा तो इससे दो प्रकार का जो है फिर इसमें क्या होगा, इसमें जमा कर दिया गया और संचित निधि से पैसा निकालने के लिए सरकार को जो है क्या करना पड़ता है, संसद के अनुमति के या उसके मतदान की जो है आवश्यकता होती है। तभी मतलब संसद के मतदान से या संसद के अनुमति से ही सरकार जो है संचित निधि से पैसे को निकाल सकती है। ठीक, तो इसमें क्या है, भारत का संचित निधि क्या है, ये भारत का राजकोष है, भारत का राजकोष, इसे भारत का राजकोष कहा जाता है। ठीक, और फिर इसके बाद जो है क्या होता है, इसमें जो प्राप्त प्राप्तियां, उधार और उधार लेना, उधार देना, ठीक, इन सभी को जो है इसके अंतर्गत जितना भी पैसा प्राप्त होता है इन सभी के माध्यम से कर, कर इन सभी के माध्यम से जितना पैसा प्राप्त होगा उसे जो है इसी कोष में जमा कर दिया जाएगा। अब जब इसे इसी कोष में जो है जमा कर दिया जाता है, इसी कोष में इसे जमा कर दिया जाएगा। अब जब इस कोष में ये पैसा जमा हो जाएगा तो इस कोष से जो है पैसा निकालने के लिए सरकार को जो है अनुमति लेनी पड़ती है, मतलब संसद की इजाजत, संसद की इजाजत के बगैर के बगैर कोई पैसा नहीं निकाल सकता, कोई पैसा नहीं निकाल सकता, नहीं निकाल सकता। अब इसमें कोई का तात्पर्य वही है, संसद मतलब जो है सरकार है, मंत्री हैं, अधिकारी हैं। लेकिन जो संचित निधि होता है इसमें जो है दो तरीके से व्यय होते हैं। इसका जो खर्च किया जाता है इसके माध्यम से वो दो तरीके से किया जाता है। इसमें एक होता है भारित व्यय होता है और एक होता है आप लोग का जो है मतलब एक भारित व्यय और एक अन्य व्यय होता है। अब भारित व्यय क्या होता है, भारित व्यय में भा, जो भारित व्यय होता है इसी व्यय के माध्यम से जो है मतलब इस व्यय से मतलब या इस कोष से, ठीक है, पैसा खर्च करने के लिए संसद के अनुमति या उसके मतदान की आवश्यकता नहीं होती है। क्यों नहीं होती है, प्रश्न ये है। इसलिए नहीं होता है क्योंकि क्योंकि भारित व्यय से ही जो भारित व्यय होता है उससे ही जो है जो संवैधानिक अधिकारी होते हैं, ठीक, उनको जो है वेतन भत्ते दिए जाते हैं। अब संवैधानिक अधिकारी कौन है? जैसे राष्ट्रपति हो गए, लोकसभा अध्यक्ष हो गए, उपसभापति हो गए, ठीक, और जो है न्यायाधीश हो गए, और उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनके पेन, जो उनको पेंशन दिया जाता है, निर्वाचन आयोग हो गए, मुख्य चुनाव आयुक्त हो गए, लोक सेवा आयोग हो गए, इत्यादि पदाधिकारियों को जो है इसी निधि से पैसा दिया जाता है। लेकिन अगर हम इसी को देखते हैं कि जो है अन्य व्यय क्या होता है, अन्य व्यय जो होता है, अन्य व्यय से मतलब अन्य व्यय शब्द से ही अर्थ निहित है, तो अन्य व्यय से क्या बनता है? बजट बनता है। भाई अधिक खर्च होगा तो अधिक खर्च में क्या होगा कि उससे बजट बनेगा, और जब बजट बनेगा तो तो क्या होगा, तो अगर सरकार के द्वारा जो है या संसद के द्वारा जो है मान लेते हैं बजट पारित हो गया, तो बजट पारित होने का अर्थ ही होता है कि संसद ने जो है सरकार को जो है पैसा निकालने की अनुमति संचित निधि से दे दिए हैं, ठीक, तो ये चीज़ है। अब लेकिन इसमें अगर लोक लेखा नीति को हम देखते हैं, इसको हम पहले देख लेते हैं, आप लोग का यहाँ तक हो गया, तो इसमें हम जो है दो देखते हैं, दो, इसमें इसमें जो है दो कौन से हैं, एक क्या है भारित व्यय, भारित व्यय, और इसमें जो है अन्य व्यय, अन्य व्यय। तो अन्य व्यय से क्या बनता है? बजट बनता है, ठीक, बजट बनेगा। और जब बजट बनेगा और बजट पारित होने का अर्थ क्या होता है कि संसद ने जो है सरकार को इस इस जो है कोष से पैसा निकालने की अनुमति दे दी है, संसद ने इजाजत दे दी है, दे दी है, ठीक, तो ये चीज हो गया। अब भारित व्यय, भारित व्यय में हमने क्या बताया, संवैधानिक अधिकारियों, जो संवैधानिक अधिकारी हैं उन्हें वेतन भत्ते दिया जाता है, वेतन भत्ता, ठीक। अब जैसे इसमें एग्जाम्पल वही चीज, जैसे राष्ट्रपति हो गए प्लस लोकसभा अध्यक्ष हो गए, लोकसभा अध्यक्ष, उपसभापति हो गए, उपसभापति, न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश और हाई कोर्ट।
हाई कोर्ट के न्यायाधीश का पेंशन जो दिया जाता है, हाई कोर्ट के न्यायाधीश का पेंशन जो है इसी कोष से दिया जाता है, वो जो है केंद्र पर जो है वो भारित व्यय होता है। फिर जो है चुनाव आयुक्त हो गए, चुनाव आयुक्त, सारा क्वेश्चन पूछा गया ये। और जो है लोक सेवा आयोग, लोक सेवा आयोग। तो ये आपके जो है संचित निधि के अंतर्गत किए गए प्रावधान के बारे में जो है हमने आप लोग को जो है दृष्टिगत जो है इस पर बताया, ठीक। फिर इसके बाद जो है ये तो कंप्लीट हो गया संचित निधि क्या होता है क्या नहीं होता है। और फिर अब हम आते हैं लोक लेखा निधि में, ठीक। अब लोक लेखा निधि क्या होता है? लोक लेखा निधि जो होता है यह संचित निधि का ही भाग होता है। जो ये संचित निधि है ये ये इसी का भाग है लोक लेखा निधि। अब लोक लेखा निधि में क्या होता है, जैसे इसमें हो गए, जैसे डिग्री हो गया, पंचाट हो गया, स्टाम्प हो गया, से जो कर प्राप्त होता है उसको जो है इस निधि में जमा किया जाता है। जैसे क्या है, किसका भाग है, संचित निधि का भाग है। पहले इसमें लिखेंगे संचित निधि का, संचित निधि का ये भाग है। और फिर दूसरा क्या है इसमें, जैसे डिग्री, पंचाट, स्टाम्प, स्टाम्प से प्राप्त कर को जो है इसके अंतर्गत जमा किया जाता है, ठीक। तो इसके अंतर्गत प्राप्त इसको जो है जमा किया जाता है। फिर फिर जो है आप लोग का आता है इसमें आकस्मिक निधि। आकस्मिक निधि जो होता है ये जो है सरकार के अधीन या कार्यपालिका के अधीन होता है। इससे पैसा निकालने के लिए जो है सरकार को संसद की अनुमति या उसके मतदान की आवश्यकता नहीं होती है। और इसमें लेकिन आकस्मिक निधि में जो है कितना पैसा जो है जमा किया जाएगा, इसमें जो है संसद की अनुमति से ही जमा किया जाएगा। और इस निधि का जो प्रयोग किया जाता है जैसे आपातकाल की स्थिति में या या जो है मतलब अगर देश में जो है संकटकालीन स्थिति उत्पन्न हो गई है, विपरीत स्थिति उत्पन्न हो गई है, सरकार को लगता है तो सरकार संसद के बिना अनुमति के जो है इस निधि से वो पैसा निकाल सकती है। इसमें क्या हम देख लेते हैं, जैसे ये किसके अधीन होता है, ये सरकार, सरकार के या कार्यपालिका के, या कार्यपालिका कार्यपालिका के अधीन होता है। जब कार्यपालिका के अधीन होता है तो संसद की इजाजत की आवश्यकता नहीं होती है, संसद की अनुमति, अनुमति की आवश्यकता नहीं, की आवश्यकता नहीं होती। ठीक, तो ये जो है आप लोग का हमने जो है सरकार की निधियों के बारे में बताया। और फिर जो है इसके बाद हम इसमें देखेंगे अगर बजट, तो बजट, बजट में जो है जैसे इसमें हम अभी प्राकलन समिति पढ़ेंगे, लोकलेखा समिति पढ़ेंगे फिर से, और फिर इसमें जो है नियंत्रक महालेखा परीक्षक पढ़ेंगे, लोकलेखा समिति क्या होता है, पराक्रम समिति क्या होता है, उपक्रम समिति क्या होता है, इन समितियों के बारे में देखेंगे। और फिर जो है लेखा अनुदान क्या होता है, प्रत्यानुदान होता क्या होता है, अनुपूरक अनुदान क्या होता है, और जो है इसमें फिर हम कटौती के बारे में पढ़ेंगे कि संसद के द्वारा कैसे कटौती किया जाता है बजट से, कि उसमें जैसे जो है कटौती एक प्रस्ताव लाया जाता है, फिर एक नीतिगत कटौती प्रस्ताव होता है, अर्थगत कटौती प्रस्ताव होता है और एक नीतिगत कटौती प्रस्ताव होता है। तो इन सभी बिंदुओं के विश्लेषण के बारे में जो है हम अगले टॉपिक में जो है देखते हैं। धन्यवाद।